Aakar I A S के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की जो जो सीरीज़ चल रही है उसमें हम डेली न्यूज़ एनालिसिस करते हैं, एडिटोरियल एनालिसिस करते हैं। हम देखते हैं कि फ़िलहाल हमारे देश में क्या क्या चल रहा है और उसको हम एग्ज़ाम से जोड़ के उसकी रेलेवेंस को एनालाइज करते हैं। देखते हैं उसमें से क्या चीज़ हमारे जानने वाली है, क्या स्टैटिक पार्ट है, क्या थ्योरी पार्ट है, क्या उसका एनालिसिस है। तो इन चीज़ों का हम लोग इन चीज़ों को हम लोग स्टडी करते हैं इसमें। और आज का जो टॉपिक है that is about C E R T in and R T I. आज है first April and day is Saturday. तो the Hindu के आर्टिकल की बात करते हैं। तो सबसे पहले इस सीरीज़ में हम लोग बात करेंगे कि जो आर्टिकल्स हैं, जो आर्टिकल आया है उनकी सबसे पहले रेलेवेंस क्या है हमारे लिए, कि हम क्यों ही पढ़ें उनको, कहाँ कहाँ पे वो फिट होते हैं वो आर्टिकल्स, ये देखेंगे। देखेंगे कि एक्चुअली करंट न्यूज़ क्या है उन चीज़ों से रिलेटेड। उसके बाद जो कीवर्ड्स हैं कुछ, उनका हम एनालिसिस करेंगे, देखेंगे उनके बारे में क्या क्या हमें जानना चाहिए। तो कीवर्ड्स क्या हैं, C E R T dash I N, एक तो ये है। और उसके बाद जो आया था आर्टिकल वो आर टी आई के बारे में था। तो हम आर्टिक आर टी आई का पूरा एनालिसिस करेंगे, देखेंगे कि उसका क्या हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट था, आज के समय में उसकी क्या नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या क्या लीगल एस्पेक्ट्स हैं, किन किन कानूनों के तहत वो इस्टेब्लिश किया गया है। देखेंगे कौन कौन सा इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है, क्या क्या स्ट्रक्चर खड़ा होता है, एक गवर्नमेंटल स्ट्रक्चर खड़ा करता है वो एक्ट, क्या क्या उससे related rules and regulations provisions हैं वो देखेंगे हम लोग। आज के समय में उसकी इम्पोर्टेंस देखेंगे और उससे रिलेटेड हम चैलेंजेस भी देखेंगे। एंड लास्टली उन चैलेंजेस को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो देखेंगे। और लास्टली इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले करंट न्यूज़ क्या है। आज एक आर्टिकल आया है कि जो सी ई आर टी, इसका फुल फॉर्म है computer emergency response team. Computer emergency response team, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और गवर्नमेंट ने कहा है कि हो सकता है आगे आने वाले समय में हम नोटिफाई करेंगे कि आर टी आई के अंडर इस ऑर्गेनाइजेशन को एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। कोई भी सूचना ये ऑर्गेनाइजेशन चाहे अगर आर टी आई के थ्रू इससे मांगा जाता है तो खारिज कर सकती है, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने से मना कर सकती है। ये organisation may be exempted from giving information under R T I Act, will allow agency to reject applications for information even for policy matters.
एक तो ये इंफॉर्मेशन आज ये करंट न्यूज़ थी। दूसरी न्यूज़ आर टी आई से संबंधित एक वो चल रही है, जैसे हमने पॉलिटिकल न्यूज़ है ये कि गुजरात हाई कोर्ट ने जो बताया है कि जो चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल हैं उनका जो स्टेटमेंट है मोदी जी की डिग्री से रिलेटेड, और उसमें इन्वॉल्वमेंट है R T I, chief information commissioner, और कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट है गुजरात हाई कोर्ट, जिन्होंने बोला है कि वो इंफॉर्मेशन भी एग्जेम्प्टेड है, सेक्शन एट के अंडर आती है। वो चीज़ हम आगे स्टडी करेंगे, देखते हैं कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर क्या होते हैं, क्या पावर होती है, क्या कद होता है उनका, और उसके बाद सेक्शन एट क्या होता है, क्या क्या तरीके के एग्जेम्पशंस आते हैं। तो पूरा ही हम लोग एनालिसिस करेंगे आगे इसमें। सबसे पहले देखते हैं कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स फोर्स, जो सी ई आर टी इसको जो कहते हैं वो क्या है। सबसे पहले it is the national nodal agency, तो एक नेशनल लेवल की एजेंसी है for responding to computer security incidents and when they occur. तो जैसे हम जानते हैं, जैसे डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स होती है, एन डी आर एफ होती है, एस डी आर एफ होती है। क्या होता है जब भी कोई आपदा आती है, किसी भी प्रकार की, भूकंप आ गया, हाँ, तो आपके साइक्लोन्स आ गए, फ्लड आ गए, तो इमीडिएटली वो ऑर्गेनाइजेशन तुरंत वहाँ पे डिप्लॉय करी जाती है और जो इमरजेंसी मेजर्स हैं उस पर्टिकुलर डिजास्टर से रिलेटेड उसको उससे रिलेटेड मिटिगेशन करती हैं, उससे रिलेटेड लोगों को रिलीफ पहुंचाती हैं। तो मान लीजिए ऐसा ही कुछ सिचुएशन अगर साइबर स्पेस में हो जाए, एक बहुत बड़ी सी ऑर्गेनाइजेशन या पावर प्लांट मान लीजिए, उसमें कोई वायरस अटैक कर दिया किसी बाहरी देश से, तो उसकी वजह से मान लीजिए अगर न्यूक्लियर फैसिलिटी पे एक साइबर अटैक हो गया, तो वो हमारे देश के लिए, उस पर्टिकुलर एरिया के लिए, उस वहाँ के लोगों के लिए एक डिजास्टर से कम नहीं होगा कि अगर वहाँ पे कोई ऐसी डिजास्टर हो जाए, कोई ब्लास्ट हो जाए। तो ऐसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, ऐसे साइबर अटैक्स को हैंडल करने के लिए, साइबर थ्रेट्स को हैंडल करने के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है कि जैसे ही कुछ ऐसा पता चलता है तुरंत वो एक्ट करके उसे न्यूट्रलाइज करती है, उस अटैक को काउंटर करती है या ख़त्म कर देती है। ये पूरा काम है इस ऑर्गेनाइजेशन का। इस ये दो हज़ार चार में बनी थी as a functional organisation of Ministry of Electronics and Information Technology. तो ये ध्यान में रखिएगा, ये इस मिनिस्ट्री के अंडर आती है। इसके क्या क्या फंक्शंस होते हैं देखते हैं। ये the information I T act जो है, जो I T act आया है दो हज़ार आठ में, उसके कुछ अमेंडमेंट्स किए गए थे दो हज़ार आठ में। तो उस अमेंडमेंट के थ्रू इसके कुछ फंक्शंस डिफाइन किए गए थे। फंक्शन है जैसे collection, analysis, dissemination of information, on cyber incident. जितने भी साइबर इंसिडेंट्स होते हैं उनसे संबंधित जितनी भी जानकारी है उसको कलेक्ट करके और लोगों तक पहुंचाने का काम करता है। सबसे पहले ये forecast and alerts of cyber security incidents, surveillance का काम होता है। अलग अलग जगहों पे दुनिया के अलग अलग एजेंसीज पे ये नज़र रखता है, अलग अलग खुफिया एजेंसीज पे नज़र रखता है और अंदाज़ा लगाता है कि हाँ इस समय पे ये वाली ऑर्गेनाइजेशन इंडिया के इस वाले संस्थान पे साइबर अटैक कर सकती है, तो पहले से प्रिपेयर होने में मदद करती है। Emergency measure for handling cyber security incidents, तो जैसा कि हम जानते हैं अगर ऐसा कोई इशू हो जाए तो उसे टैकल किया भी यही करती है। Coordination of cyber incidents response activities, दूसरी जो और ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं uh, उनके साथ कोऑर्डिनेशन करने का काम होता है। Issue guidelines, advisory, vulnerability notes and white papers relating to information, security practice, procedure, prevention, response. तो एक टाइप से सब कुछ चीज़ें ए टू जेड जो साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड होती हैं वो इस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आती हैं और इसको अथॉरिटी होती है उन सिचुएशंस को अच्छे से टैकल करने के लिए एक्शंस ले पाए। तो ये होता है सी ई आर टी। इसका अगर रेलेवेंस देखा जाए तो रेलेवेंस इसका प्री में ज़्यादा है। जैसे हम आगे देखेंगे कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्री में भी with respect to cyber security. Cyber security के लिए स्पेशली है क्योंकि अलग अलग इंडिया ने अब स्टेप्स लिए हैं, जैसे साइबर स्वच्छता केंद्र हो गया और साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर हो गया जैसे, और सी ई आर टी हो गया। अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन आ रही हैं साइबर क्राइम से लड़ने के लिए। तो क्या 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 ऑर्गेनाइजेशन है, कितने कितने तरीके के साइबर क्राइम होते हैं और क्या क्या रैंसमवेयर, मैलवेयर, ये जो न्यूज़ में है जैसे वानाक्राई हो गया, पीटिया हो गया और और भी तरीके के ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, उनके बारे में थोड़ा उनका नाम और उनसे रिलेटेड कुछ एक दो लाइन का बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन प्रीलिम्स में बहुत पूछा जाता है। तो इस पर्सपेक्टिव से ये जानना ज़रूरी है। और इसका बहुत ज़्यादा सी ई आर टी का पर्टिकुलर मेंस के पर्सपेक्टिव से कोई ज़्यादा रेलेवेंस नहीं है। ये ओवरऑल साइबर साइबर सिक्योरिटी और ई गवर्नेंस के अंडर आता है। ई गवर्नेंस के अंडर हम इसे पढ़ते हैं। अब आगे जाते हैं, देखते हैं right to information के बारे में जो आर्टिकल हमने पढ़ा था ये उसका अगला टॉपिक है और ये जानना काफ़ी ज़रूरी है। ये इसका भी अगर रेलेवेंस देखा जाए तो ये प्रीलिम्स में इसका कुछ बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन आपके लिए जानना ज़रूरी है। इससे रिलेटेड जो प्रोविजंस हो गए और इसका जो इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म जो हो गया वो इम्पोर्टेंट है, वो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। और प्रीलिम्स में ओवरऑल ये जो है पूरा R T I article nineteen freedom of speech and expression and article twenty one से संबंधित जो करंट इश्यूज चल रहे होते हैं उसमें रेलेवेंट होता है। और इसका रेलेवेंस इस मेंस में आपका जी एस टू में आता है। बेसिकली ये होता है दो जगहों पे इसका रेलेवेंस आता है, रेगुलेटरी एंड स्टैट्यूटरी बॉडीज के बारे में जानना और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस में, जैसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस में जैसे ट्रांसपेरेंसी हो गया, अकाउंटेबिलिटी हो गया, और इनसे रिलेटेड और क्या क्या अलग अलग ई गवर्नेंस के इश्यूज होते हैं, उसमें ये आर टी आई अक्सर पूछा जाता है और ये पूछा गया भी है। तो इसलिए आपको आर टी आई के बारे में बैकग्राउंड जानना एज एन एस्पिरेंट काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं, शुरू करते हैं कि right to information है तो इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये कहाँ से आता है और कहाँ पहले आ चुका है। तो सबसे पहले origin of R T I was seen first in Sweden in seventeen sixty six and two hundred years later it was enacted in U S to enforce it. तो सबसे पहला एविडेंस होता है कि सरकार या फिर कोई भी रूलिंग अथॉरिटी होती है उससे लोगों को इंफॉर्मेशन मांगने का जो हक है सबसे पहले सेवनटीन सिक्सटी सिक्स में स्वीडन में लागू किया गया था और दो सौ साल बाद ये यू एस में इन्फोर्स किया गया था। और इंडिया की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत होती है नाइनटीन सेवेंटीज़ में होती है शुरुआत, जब का हमारे लैंड रिफॉर्म्स इम्प्लीमेंटेशन के प्रोसेस में थे। तो in nineteen seventies with demand of मजदूर मजदूर किसान शक्ति संघ, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, फार्मर्स की एक ऑर्गेनाइजेशन थी राजस्थान में, कि जब लैंड रिफॉर्म्स हो रहे थे तो इन्होंने डिमांड किया था सरकार से कि जो लैंड रिफॉर्म्स हो रहे हैं उससे संबंधित क्या क्या प्रकरण हैं, क्या क्या प्रोसीजर हो रहे हैं, हमें उसकी जानकारी चाहिए, क्योंकि किसानों के ही ज़मीन का लैंड रिफॉर्म हो रहा था, तो इसलिए उनका हक था कि वो उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन मांगे। ये फैक्ट आप ध्यान में रखिएगा। कौन सा कौन सा ऑर्गेनाइजेशन था? मजदूर किसान शक्ति संघ। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है आर टी आई से रिलेटेड। तो ये इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था। नाइनटीन सेवेंटीज़ में पहली बार ये डिमांड हुआ था।
अब देखते हैं आरटीआई असल में है क्या। आरटीआई जो है ये एक एक्ट है जो कि पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट ने एनैक्ट किया था। कौन से ईयर में? दो हज़ार पाँच। मैंडेट्स, मैंडेट्स मतलब कंपलसरी ऑब्लिगेशन कि उस ऑर्गेनाइजेशन पे कंपलसरी उस पे कंडीशन लगाता है for timely response to citizen request for government information. अगर कोई भी आ, सरकारी संस्था है, सरकारी ऑफिस है, कोई भी जाके वहां से कोई जानकारी अगर मांगना चाहे तो वो उसकी जिम्मेदारी है उस सरकारी दफ्तर की या उस पोस्ट की कि उस सिटीजन को वो वाली इंफॉर्मेशन एक्यूरेटली एक पर्टिकुलर समय के अंदर अंदर प्रोवाइड करी जाए। ये ये जो एक्ट है, ये अधिनियम ये कहता है। It is a statutory right inferred from article nineteen and twenty-one. ये आप ध्यान में रखिएगा, ये प्री के हिसाब से इंपॉर्टेंट है कि आरटीआई कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के एक्ट में आता है। स्टैट्यूटरी राइट मतलब ये कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन में राइट नहीं दे रखा है, it is inferred from article nineteen and twenty-one. मतलब आर्टिकल नाइनटीन जो है freedom of speech and expression के बारे में कहता है और जो इक्कीस है वो लाइफ एंड लिबर्टी के बारे में कहता है। तो इन्हीं से डिराइव करके, इन्हीं को और इन्हीं से और मतलब निकाल के, इनको और इंटरप्रेट करके right to information हमने बनाया है। कैसे बनाया है वो मैं अभी बताऊंगा। The basic objective of the right to information is to empower the citizen to promote transparency and accountability in working of the government and contain corruption and make a democracy work for people in the real sense. तो इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है कि पारदर्शिता बनाई जाए सरकारी प्रकरण में कि क्या कैसा हो रहा है, लोगों को पता होना चाहिए, उनकी पीठ पीछे कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए जिससे उनको नुकसान पहुंच जाए, जवाबदेही होनी चाहिए सरकार के सामने, सरकार की लोगों के सामने, और जो एफिशिएंसी है, कुशलता है जो गवर्नमेंट की, वो और इम्प्रूव हो और लोगों को और स्ट्रांग बना जाए और एम्पावर किया जाए। The act defines provision, organisation and technical detail. ये ये चीजें एक्ट बताता है, ऐसा ऐसा होगा, और ये जो है बेसिक प्रेमाइस है डेमोक्रेसी का। तो एक बार इसका देख लेते हैं कि आर्टिकल नाइनटीन से कैसे डिराइव होता है। आर्टिकल नाइनटीन कहता है freedom of speech and expression.
Article nineteen clause one. तो लोगों को ये खुली छूट दी गई दी गई है कि लोग अपने जो भी थॉट्स हैं उनको एक्सप्रेस कर सकते हैं, जो भी कहना चाहते हैं वो खुल के अपने इस देश में बोल सकते हैं। लेकिन ऐसा है कि लोगों को एक्सप्रेस करने से पहले एक अच्छी सी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। इंफॉर्मे जो एक्सप्रेशन है वो किसी इंफॉर्मेशन के आधार पे होना चाहिए। तो इससे पहले कि लोग कुछ अपने ओपिनियंस एक्सप्रेस करें, they have to be well informed. तो वेल इन्फॉर्म्ड कैसे होंगे? जब उन्हें इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो मान लीजिए किसी को अपना आर्टिकल नाइनटीन का जो हक है, freedom of speech and expression, सरकार को क्रिटिसाइज करने के लिए या सरकार को कुछ सजेशंस देने के लिए यूज करना है, लेकिन उसके पहले उसे पता होना चाहिए कि सरकार में चल क्या रहा है। तो वो जानने के लिए इस फ्रीडम को यूज करने से पहले वो आर टी आई के प्रावधान को यूज करेगा, गवर्नमेंट से बोलेगा मुझे आपके डिपार्टमेंट की एक्स वाई जेड जानकारी चाहिए। सरकार तुरंत उसे जानकारी देगी, वो आदमी उस जानकारी को पढ़ेगा एंड उसे उस बेसिस पे जो लगेगा और क्रिटिसाइज करेगा, उसके अप्रिसिएशन करेगा, फिर बाद में करेगा by using the freedom of speech. तो एक टाइप से आर टी आई जो है प्रिकर्सर की तरह आप समझ सकते हैं कि एक्सप्रेस करने से पहले जानकारी होना जरूरी है, और जानकारी जो है R T I act two thousand five provide करता है। तो ये है पूरा बेसिक प्रेमाइस। अब देखते हैं कि इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। ऑब्जेक्टिव्स हैं by enhancing enhancing participative democracy by informing citizen. जितने भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस हैं, जैसे इलेक्शन हो गया, वोटिंग हो गया, या फिर लोगों को अपने फंडामेंटल राइट्स एक्सरसाइज करने हैं, कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो गई, तो लोग डेमोक्रेसी में और ज़्यादा पार्टिसिपेट कर पाएँ, ये इसका एक ऑब्जेक्टिव है। क्योंकि लोगों को और एम्पावर करता है। लोगों जब एम्पावर होते हैं तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस में और ज़्यादा इन्वॉल्व होने की कोशिश करते हैं और ज़्यादा एक्टिव होते हैं by informing, increasing transparency और अकाउंटेबिलिटी ऑफ the government. जो गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं, अब लोग वहाँ पे डायरेक्टली इंफॉर्मेशन और मांग सकते हैं, जान सकते हैं कि क्या चल रहा है और किस बेसिस पे डिसीजंस बनाए जा रहे हैं, कौन बना डिसीजन बन, बना रहा है। कंटेनिंग करप्शन, अब कोई भी जैसे मान लीजिए फाइनेंशियल कुछ वर्क हो रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन में और उसमें करप्शन हो रहा है और लोगों को पता नहीं चल रहा, क्यों? क्योंकि लोग इन्फॉर्मेशन नहीं एक्सेस कर पा रहे हैं। आर टी आई ये कहता है आपको कोई भी तरीके की इंफॉर्मेशन अगर जाननी हो, भले ही वो फाइनेंशियल भी हो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग की, तो आप आर टी आई के माध्यम से वो इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो करप्शन की तरफ थोड़ा कम इंक्लाइंड होंगे, क्योंकि वो जानते हैं कि वो जो भी करेंगे आगे चल के लोग उनसे इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं उस चीज़ की और वो पकड़े जा सकते हैं। और इसकी ज़रूरत क्या है, क्योंकि ये जो एक्ट है आने से पहले बहुत सारा करप्शन हुआ करता था गवर्नमेंट में, काफ़ी सारे स्कैंडल हुआ करते थे, स्कैम हुआ करते थे, इंटरनेशनल प्रेशर और एक्टिविज्म होता था। इंडिया के बाहर और देश भी आरटीआई जैसे एक्ट लागू कर रहे थे ताकि लोगों को और लोगों का और सशक्तिकरण हो। Modernisation of information and digitisation. अब इंफॉर्मेशन जो है डिजिटाइजेशन की वजह से बढ़ती जा रही है और डिजिटाइजेशन क्या करता है, लोगों के हाथ में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो एक पीपल और गवर्नमेंट के बीच में कनेक्ट लाता है आरटीआई, और कैसे, डिजिटल मीडियम से, क्योंकि हम जानते हैं जितना भी आरटीआई एप्लीकेशंस होती हैं वो अब डिजिटल फॉर्म में ज़्यादा होती हैं, डिजिटल फॉर्म में होती हैं। तो ये चीज़ है। अब देखते हैं इसके लीगल एस्पेक्ट्स क्या हैं। हम देखते हैं कि आरटीआई एक्ट दो हज़ार पाँच जो है इसके क्या क्या प्रोविजंस हैं। It provides meaning of meaning of information. तो कोई भी अधिनियम होता है किसी चीज़ को रेगुलेट करता है, वो सबसे पहले बताता है कि वो एक्ट किस चीज़ को रेगुलेट करता है एंड उस का पूरा क्राइटेरिया क्या है, उसकी डेफिनेशन प्रोवाइड करता है। जैसे इंफॉर्मेशन को रेगुलेट करता है तो बताता है इंफॉर्मेशन होती क्या है। Information in any form, physical और digital, that can be accessed by public authority. किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन जो कि किसी कागज़ के तौर पे हो सकती है या किसी कंप्यूटर के पीडीएफ डॉक्यूमेंट के तौर पे हो सकती है, जो कि पब्लिक अथॉरिटी जो है एक्सेस कर सकता है। अब यहाँ पे एक शब्द आता है पब्लिक अथॉरिटी। अगले जो चीज़ है आरटीआई वो भी डिफाइन करता है कि पब्लिक अथॉरिटी क्या होती है। अ कॉन्स्टिट्यूशनल और स्टैट्यूटरी और a body notified under article twelve और एन एनजीओ सब्सटैंशियली और फुली फंडेड या ओन्ड बाय the government. तो कहने का मतलब यह है पब्लिक अथॉरिटी वो होती है जो कोई भी एक टाइप से गवर्नमेंट ऑफिस हो, भले ही वो कौन से वो गवर्नमेंट ऑफिस हो जैसे इलेक्शन कमिश्नर हो गया, या फिर स्टैट्यूटरी हो जैसे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन हो गया जो कि कोई लॉ बनाता है, या फिर कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो आर्टिकल ट्वेल्व में आती है, कोई भी ऐसा ऑफिस जिसमें गवर्नमेंट का काफी सब्सटैंशियल इन्वॉल्वमेंट हो, वो चीज होती है, वो आर्टिकल ट्वेल्व डिफाइन करता है। कोई भी ऐसी बॉडी या फिर कोई भी N G O that is substantially और फुली फंडेड या ओन्ड बाय गवर्नमेंट, तो एनजीओज भी इस एक्ट में इन्वॉल्व होते हैं। कोई भी एनजीओज अगर उसमें गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है तो उनसे भी लोग इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं। And public authority must provide information suo motu regarding the details of. तो एक्ट ये कहता है कोई भी गवर्नमेंट बॉडी हो, मान लीजिए कोई आपके डिस्ट्रिक्ट का वाटर डिपार्टमेंट हो, आप उसके ऑनलाइन पेज पे जाएंगे तो आरटीआई एक्ट कहता है उस पब्लिक डिपार्टमेंट को या पब्लिक ऑफिस को कुछ इंफॉर्मेशन खुद से ही प्रोवाइड करनी पड़ेगी। क्या खुद से प्रोवाइड करनी पड़ेगी इंफॉर्मेशन? जैसे फंक्शन, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हो गया, वो उसका क्या ऑर्गेनाइजेशन है, वो डिपार्टमेंट क्या क्या करता है, उसके पावर्स हो गए, उसकी ड्यूटी ऑफ ऑफिसर्स हो गया, वहाँ पे लोग क्या क्या करते हैं, और उसकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन वो पहले से वॉलंटरीली अपने खुद से ऑनलाइन उसे प्रोवाइड करनी होगी। और if any information is not accessible, citizen have the right to access it. तो ऑर्गेनाइजेशन खुद से सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, लेकिन अगर किसी को कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जाननी है जो वहां पे खुद से प्रोवाइड नहीं की जा रही है, तब जाके वो व्यक्ति आरटीआई फाइल कर सकता है। सुओ मोटो मतलब बाय देमसेल्व्स, मतलब खुद से, खुद के एक्शन से। उसके बाद देखते हैं एक्सेप्शंस ऑफ टू आरटीआई। ऐसी कौन सी इंफॉर्मेशन होती है जिसको लोग नहीं एक्सेस कर सकते हैं आरटीआई एक्ट होने के बावजूद? Rejection of applications under section eight. तो जितने भी एक्सेप्शंस हैं ये आप एक बार देख लीजिएगा। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट हो गया कि जो एमपीज हैं, एमएलएज हैं, जो कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती हैं, आरटीआई उनसे वो चीज़ें नहीं पूछ सकता जो कंट्री के इम्पोर्टेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा हाई हो। और affect sovereignty and integrity of India, security, economic, strategic, scientific और leading to incitement of offence. कोई भी ऐसी चीज़ नहीं दी जा सकती है लोगों को जिससे लोग भड़क सकते हैं या फिर कोई ऑफेंस का इंसाइटमेंट हो सकता है। Forbidden by any court amounting to contempt of court, ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन जो कोर्ट कहता है कि नहीं देनी चाहिए वरना अगर इंफॉर्मेशन पहुंच गई तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगा। Trade secrets, commercial and I P R related. तो एक्ट ये भी कहता है कि जो भी इंफॉर्मेशन मांगेगा कोई भी, उसको तीस दिन के अंदर वो उसका रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, और अगर उस रिस्पॉन्स से कोई भी व्यक्ति खुद खुश नहीं है तो नब्बे डेज के अंदर, नब्बे दिन के अंदर फिर से और हायर अथॉरिटीज पे अपील कर सकता है। तो अब हम एक बार देखते हैं कि इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होता है, ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन क्या इस्टेब्लिश होती है, ऑर्गेनाइजेशनल इम्प्लीमेंटेशन। तो सबसे पहले ये जो है ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, एक तो सेंटर में होती हैं और स्टेट्स में होती हैं।
सेंटर में चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एक होता है और दस इंफॉर्मे लगभग लगभग मैक्सिमम दस इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं और यहाँ पे एक स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है और यहाँ पे भी कुछ इस इन्हीं के साथ इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं। अब इनके अंडर अलग अलग पब्लिक अथॉरिटीज आती हैं। जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, मान लीजिए पब्लिक अथॉरिटी वन है, मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, मान लीजिए पब्लिक अथॉरिटी टू है, ये इरिगेशन डिपार्टमेंट है, पब्लिक अथॉरिटी थ्री हो गया, ये सैनिटेशन डिपार्टमेंट हो गया। तो ऐसे ही सेंटर के अंडर जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन आती हैं, ऐसे ही जो हर स्टेट गवर्नमेंट के अंडर इंफॉर्मेशन आती है, उन सबको हम पब्लिक अथॉरिटी बोलेंगे। और हर पब्लिक अथॉरिटी में, हर डिपार्टमेंट में, हर ऑफिस में एक पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर बैठेगा, जिसको हम लोग कहेंगे पी आई ओ। उस पी आई ओ जो ऑफिसर है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उस डिपार्टमेंट से जितनी भी रिक्वेस्ट आई हैं, उस डिपार्टमेंट से संबंधित जितने लोगों ने भी इंफॉर्मेशन का एक्सेस करने को बोला है कि मुझे इस डिपार्टमेंट की एक्स वाई जेड इंफॉर्मेशन चाहिए, इस पी आई ओ का काम होता है कि वो इंफॉर्मेशन उसे तीस दिन के अंदर अंदर एक्यूरेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। ये जो पी आई ओज होते हैं, सीधे सीधे जो सिटीजन होते हैं, इनका इन्हीं से इंटरेक्शन होता है। एक पी आई ओ ये हो गए, एक ये हो गए, तो जो सिटीजन होते हैं इंफॉर्मेशन मांगने के लिए सीधे सीधे पहले पी आई ओ से इंटरेक्ट करते हैं। और मान लीजिए जो इंफॉर्मेशन पी आई ओज ने सिटीजन को अगर प्रोवाइड करी वो उससे खुश नहीं है, तब जाके ये हायर अथॉरिटी पे अपील करते हैं। ऐसा ही पूरा प्रकरण यहाँ पे भी स्टेट में भी होता है। पब्लिक अथॉरिटी होती है यहाँ भी अलग अलग तरीके की, हर पब्लिक अथॉरिटी में पी आई ओ होते हैं, यहाँ भी पी आई ओज होते हैं। और सिटीजन स्टेट अथॉरिटीज से इंटरेक्ट करने के लिए स्टेट पी आई ओज से रिक्वेस्ट करते हैं। तो ये होता है पूरा पूरा स्ट्रक्चर। तो ये पूरा इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म जो मैंने बताया था, अब उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में देखते हैं कि information commissioner, chief information commissioners, इनका क्या कैसा इंफॉर्मेशन होता है। Act establishes Central Information Commissioner as an independent body. Independent body मतलब ये किसी भी और दूसरी बॉडी के अंडर में काम नहीं करेगा, ये खुद से इंडिपेंडेंटली सारे डिसीजंस मेक मेक करेगा बिना किसी इन्फ्लुएंस के। To look into complaints and appeals. तो एक टॉप बॉडी जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है ये पूरा हेड रहेगा, इन्हीं के अंडर सारी चीजें होंगी। अब जो इंफॉर्मेशन कमीशन होगा, उस इंफॉर्मेशन कमीशन उसका कॉम्पोजिशन क्या होगा, तो एक्ट ये कहता है कि एक chief information commission commissioner less than ten information commissioners होंगे उसमें, appointed and removed by president, मतलब head of the head of the state, top executive authority, recommended by a committee, जो भी उसमें मेंबर्स का रिकमेंडेशन, अपॉइंटमेंट का रिकमेंडेशन जो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, वो एक कमेटी मिलके बैठ के डिसाइड करेगी। उसमें कमेटी में कौन होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, लोकसभा के लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे और कैबिनेट मिनिस्टर्स होंगे। और जो चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन और इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं उनकी क्वालिफिकेशंस क्या होंगी, तो उस ये भी एक्ट बताता है कि person of eminence in public life should not be an M P और M L A and should not hold any office of office of profit. तो ये तीन कंडीशंस और कुछ और हैं, बट ये तीन मेजर कंडीशंस हैं किसी भी इंफॉर्मेशन कमिश्नर या सी आई सी के क्वालिफिकेशन के लिए। उसके बाद टेन्योर एंड सर्विस कंडीशंस की बात करते हैं, तो एक अमेंडमेंट एक्ट आया था, अमेंडमेंट एक्ट इन दो हज़ार उन्नीस आया था। उसके तहत कुछ चीजें बदल दी गई हैं इस एक्ट में। क्या, जैसे पहले क्या होता था, टेन्योर जो होता था उनका chief information commissioner, information commissioner का इनका फिक्स्ड रहता था। अब क्या होता है, now decided by central government tenure, salary and service conditions. और जो उनकी बाकी जो स्टेटस था, जो कि उनकी सर्विस कंडीशंस थी, जो उनकी सैलरी थी, वो जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स हो गए उनके इक्विवेलेंट थी, तो वो हटा के इन अब सेंट्रल गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगा। ये आप ये फैक्ट जो है ये प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। इंफॉर्मेशन कमिश्नर कमीशंस की टेन्योर एंड सर्विस कंडीशंस कौन डिसाइड करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करता है। और रिमूवल कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है। कब, if it if he is insolvent, कोई उन्होंने मॉरल टर्पिट्यूड मतलब कोई इमोरल एक्ट किया हो, जैसे करप्शन हो गया, पेड एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड, अपन किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में इन्वॉल्व हैं, या फिर कहीं as a information commissioner commission के बाहर उनके पास कोई सैलरी आ रही है, बाहर से आ रही है, तो वो डिस्को कर सकते हैं। Misbehaviour and incapacity if proved during inquiry by Supreme Court. अगर सुप्रीम कोर्ट को पता चलता है कि ये किसी मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी में इन्वॉल्व रहे हैं या केपेबल नहीं हैं टू hold the office, तो सुप्रीम कोर्ट भी उन्हें हटा सक रिकमेंड कर सकता है प्रेसिडेंट को इन्हें हटाने के लिए। अब देखते हैं पावर्स और फंक्शंस क्या होते हैं। Duty to inquire inquire into the complaints, जितनी भी कंप्लेंट्स आती हैं उनकी जांच करना। सुओ मोटो इंक्वायरी, ये खुद से भी चाहें बिना किसी एप्लीकेशन तो भी इंक्वायर कर सकते हैं। Powers of civil court, civil court to examine the record of the public authority, कोई भी पब्लिक अथॉरिटी है उसका क्या ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इंफॉर्मेशन देने में, उसको एग्जामिन कर सकता है। तो ये एक टाइप से क्वाज़ाई जुडिशियल बॉडी की तरह भी आप इसको कह सकते हैं। और annual reports to central government, central government जो है उसको हर साल एक रिपोर्ट देनी होगी कि बताना होगा कि क्या कैसा प्रोग्रेस रहा है, क्या कैसा नहीं। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? It did not create a new bureaucratic structure, used existing mechanism. तो अब यहाँ पे एक नया स्टैट्यूटरी ऑफिस बन रहा है, एक स्टैट्यूटरी पोस्ट बन रही है, लेकिन जितना भी एग्जिस्टिंग ब्यूरोक्रेसी है उसी को यूज करके ही ये पूरा इंप्लीमेंट किया जा रहा है। पहले ऐसा होता था कि कोई नया कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस या कोई स्टैट्यूटरी ऑफिस बनेगा तो उसमें नए ब्यूरोक्रेट्स उसमें जाएंगे, नया मैन पावर रिक्रूट करना पड़ेगा, लेकिन जो अभी तक जो एग्जिस्टिंग चीजें थी उसी को यूटिलाइज किया गया है इस पूरे में। तो ये इसका एक सिग्निफिकेंस है। इन्हांसिंग पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी, लोगों का इसकी वजह से और पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, जो डेमोक्रेटिक प्रोसेसेस होते हैं, गवर्नमेंट से और इंटरेक्शन होगा लोगों का पहले से और ज़्यादा। Empower weaker section with information and make government more accountable. जो वीकर सेक्शन होते हैं, जो अक्सर वल्नरेबल ग्रुप्स होते हैं, उनको और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाएगी, उनके पास में और पावर होगी कि सरकार से सीधे सीधे इंफॉर्मेशन मांग सके, तो सरकार इससे और अकाउंटेबल होगी towards their welfare and wellbeing. और improve decision making of the democracy and government. ये ये कुछ इसके इंपॉर्टेंस हो गए। अब इसके चैलेंजेस क्या हैं? तो कई बार लोग जो होते हैं इंफॉर्मेशन जो मांगते हैं, ऐसी इंफॉर्मेशन मांगते हैं जिससे वो ब्लैकमेल कर सकें किसी पब्लिक अथॉरिटी को या हैरेस कर सकें। इंफॉर्मेशन को मिसयूज करते हैं हैरेस करने के लिए, उन्हें ब्लैकमेल करने के लिए। Pendency of cases in R T I बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कोर्ट के केसेस जो होते हैं फाइल करे जाते हैं केसेस, लेकिन उनका डिसीजन नहीं आता। ऐसे आरटीआई ऑफिसेज में भी होता है, इंफॉर्मेशन मांगी जाती है लेकिन लोगों तक नहीं पहुंचाए पहुंच पाती है, तो वो इंफॉर्मेशन का जो रिक्वेस्ट होती है पेंडिंग होती है। और ऐसे अभी तक three point one five lakh complaints और अपील जो है पेंडिंग है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में।
Illiteracy and unawareness of the people, लोगों को बहुत सारा पता ही नहीं है कि आरटीआई जैसी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, वो सरकार से सीधे सीधे जवाब मांग सकते हैं कि कोई स्कीम इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो रही है, पैसा कहाँ पे जा रहा है, लोगों तक बेनिफिट्स क्यों नहीं पहुँच रहे हैं। अनअवेयर इलिटरेसी में, अनअवेयरनेस में एक और है कि डिजिटल डिवाइड वाली बात आ गई, लोगों को कंप्यूटर्स यूज़ नहीं करने आते हैं, तो इसलिए सरकार जो है अकाउंटेबल हर जगह पे नहीं होती है। Legislations for non disclosure of information, जैसा हमने सेक्शन एट के अंडर देखा था कि काफ़ी सारे प्रावधान है जिसके अंडर लोगों को इन्फॉर्मेशन ना दी जाए और धीरे धीरे उसमें नई नई चीज़ें ऐड और करी जा रही हैं। Conflict of right to information and right to privacy, तो ये दोनों एक दोनों कॉन्फ्लिक्टिंग चीज़ें होती हैं, जहाँ राइट टू प्राइवेसी कहता है किसी भी व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन की जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है वो कोई और नहीं जान सकता, लेकिन right to information इसका ऑपोजिट है, कहता है कि इंफॉर्मेशन पब्लिकली अवेलेबल होनी चाहिए। तो जहाँ पे ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, कहीं ना कहीं एक दूसरे से कॉन्फ्लिक्टिंग भी हैं ये दोनों चीज़ें। Issues of R T I and political parties, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये अक्सर एक आइटम रहता है डिबेट में कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं कहीं ना कहीं वो क्या कहते हैं, जो वहीं से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स निकलते हैं और कंट्री के गवर्नेंस में कहीं ना कहीं उनका काफ़ी ज़्यादा रोल होता है, लोगों को पॉलिटिकल एजुकेशन वो प्रोवाइड करते हैं और इन्फॉर्म करते हैं नई नई सरकार की स्कीम्स के बारे में, तो उसे भी पब्लिक अथॉरिटी की तरह कहीं ना कहीं देखा जाना चाहिए, ये काफ़ी लोग दावा करते हैं। तो अगर ऐसा हो तो उनको भी आरटीआई के अंडर आना चाहिए, और ये इसलिए भी क्योंकि करप्शन जो है उनसे भी काफ़ी ज़्यादा एलिगेशंस आते हैं कि वो भी इन्वॉल्व हैं और उनका क्या फाइनेंशियल इनफ्लो या आउटफ्लो हो रहा है वो जानने की लोग कोशिश करते हैं, इसलिए। और जो बैकलॉग्स हैं धीरे धीरे कहीं ना कहीं जो केसेस पेंडिंग है वो बढ़ ही रहे हैं। जैसे दो हज़ार उन्नीस में दो लाख अट्ठारह हज़ार केसेस पेंडिंग थे, दो हज़ार इक्कीस में वही बढ़ के दो लाख दो लाख अस्सी हज़ार हो गया और दो हज़ार इक्कीस में तीन पॉइंट एक चार लाख केसेस हो गए। तो ये एक डिस्टर्बिंग ट्रेंड है जो बढ़ता जा रहा है। और आगे क्या क्या हो सकता है इससे रिलेटेड, सबसे पहले इंपॉर्टेंट है crucial for people to realise their right to information. लोगों को पता होना चाहिए कि जो उन्हें हक मिला है कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर उसका असल में क्या मतलब है और उसे कैसे यूज कर सकते हैं। तो अवेयरनेस वाली बात हो गई। दूसरा, there is an urgent need for transparency watchdogs to function in a more effective and transparent manner. मतलब जो पोस्ट्स वेकेंट पड़ी हैं पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स की उन्हें फिल किया जाए, जो एप्लीकेशंस हैं, अपील्स हैं, उन्हें तुरंत तुरंत लोगों तक पहुंचाया जाए। ये चीज़ें हैं जो उनके काम में और एफिशिएंसी आनी चाहिए। और digital R T I portal can deliver more efficient and citizen friendly that are not possible through the conventional mode. तो डिजिटल आरटीआई पोर्टल्स जैसे हो गए, अब वेबसाइट्स है तो हम जानते ही हैं, अब लोगों तक और एक्सेसिबल होने चाहिए मोबाइल की ऐप्स तक, ताकि इंटरफेस जो है लोगों का गवर्नमेंट के बीच वो और एफिशिएंट हो पाए। ये कुछ कुछ सजेशंस हैं। अब इसके बाद देखते हैं कि प्रीलिम्स में आपके आर्टिकल नाइनटीन और इक्कीस जिनके अंडर ये सारी चीज़ें होती हैं, क्या क्या सवाल आ चुके हैं। मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करें, इन सवाल को पढ़ें और कमेंट बॉक्स में इन सवालों का आप आंसर लिखें। तो this is the first question about right to privacy, जिसके बारे में हमने बात करी थी। ये दूसरा क्वेश्चन है जो हमने साइबर सिक्योरिटी के बारे में बात करी थी, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। ये अगला क्वेश्चन है, ये भी आपकी साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड है। तो अक्सर ऐसे तरी, इस तरीके के क्वेश्चन जो हैं इस पैटर्न के ये आते हैं प्रीलिम्स में। और ये आपका एक मेंस का क्वेश्चन है, आप इसे ट्राई करिए। अराउंड टू फिफ्टी वर्ड्स के लिए आप इसका एक आंसर लिख के देखिए। Right to Information Act is not all about citizens empowerment alone, it essentially redefines the concept of accountability. Discuss. तो इसका आंसर भी आप कोशिश करिए कि आप कमेंट बॉक्स में लिखें, एंड जैसा मॉडल आंसर या जैसा इवैल्यूएशन होगा वो आपको बाद में कन्वे कर दिया जाएगा। So that was all for today. Thank you for watching the video. अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कोई इशू हो, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसे मेंशन कर सकते हैं।